Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं एडविन रे गुथरी का सानिध्य या उद्दीपन अनुक्रिया समीपस्थ अनुबंधन सिद्धांत। बहुत ही इंपॉर्टेंट Theory है ये भी। और एडविन रे गुथरी जो है, इनका प्रयोग जो है, इस पर प्रश्न जो है वो एग्जाम में आता है और बच्चों का कई बार गलत होता है। वो इसलिए गलत होता है क्योंकि ऑथेंटिक बुक से उन्होंने नहीं पढ़ा होता है, क्योंकि हमने भी ये बहुत बार देखा है कि गुथरी के प्रयोग के बारे में कि इन्होंने कि, किस पर प्रयोग किया, तो कई जगह हमने देखा कि चूहे पर प्रयोग किया, खरगोश पर प्रयोग किया, दोनों ही स्थिति में ये गलत होगा। तो गुथरी का प्रयोग किस पर हुआ इसके बारे में हम देखेंगे। बिल्कुल स्टार्टिंग से एंड तक वीडियो को देखना है ताकि आपको Theory बहुत अच्छे से समझ में आ सके। हम बात कर रहे हैं व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक की, तो जहां हमने थॉर्नडाइक का देखा, स्किनर का सिद्धांत देखा, पावलोव का सिद्धांत देखा, सभी व्यवहारवादी सिद्धांत के थे, ठीक है। उसी तरीके से एडविन रे गुथरी जो है वह भी एक व्यवहारवादी अमेरिकन मनोवैज्ञानिक थे। इनका जो सिद्धांत है वह थॉर्नडाइक और पावलोव, इन दोनों के सिद्धांत जो हैं उनसे प्रभावित होकर इन्होंने प्रयोग किया। अब एडविन रे गुथरी का जो सिद्धांत है इसका पूरा नाम जो है वो आपको अच्छे से याद रखना है, उद्दीपन अनुक्रिया जो कि थॉर्नडाइक के सिद्धांत से मिलता है, समीपस्थ अनुबंधन जो कि पावलोव के सिद्धांत से मिलता है, ठीक है। तो एडविन रे गुथरी जो है इसीलिए कहा है कि पावलोव और थॉर्नडाइक दोनों के सिद्धांत से ही ये प्रभावित रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। व्यवहारवादी अमेरिकन मनोवैज्ञानिक हैं एडविन रे गुथरी। गुथरी के सिद्धांत में पावलोव के शास्त्रीय अनुबंधन का सुंदर विश्लेषण देखने को मिलता है, ये हम देखेंगे। इसके अलावा थॉर्नडाइक का सिद्धांत जो है वह भी यहाँ पर थोड़ी सी उसकी झलक दिखाई देती है। एडविन रे गुथरी कहते हैं कि उद्दीपक अनुक्रिया का पारस्परिक संबंध होता है, इनका एक दूसरे से बहुत ही गहरा रिलेशन होता है। इनका जो प्रयोग है, सबसे पहले ये याद रखना है कि एडविन रे गुथरी का प्रयोग किस पर किया इन्होंने, बिल्ली पर प्रयोग किया, ना ही चूहे पर किया, ना ही खरगोश पर किया। यदि आप आंसर करते हैं तो आपका आंसर एग्जाम में गलत हो सकता है, इसलिए आपको अच्छे से याद रखना है। एडविन रे गुथरी ने थॉर्नडाइक की तरह ही बिल्ली पर प्रयोग किया, उसी तरीके का पजल बॉक्स यूज किया जैसा कि थॉर्नडाइक ने किया था। इनके साथ थे जेपी हॉर्टन। एडविन रे गुथरी ने जेपी हार्टन के साथ प्रयोग किया। इन्होंने पजल बॉक्स जैसा थॉर्नडाइक ने काम में लिया था उसी तरीके का लिया था। देखिए इसके प्रयोग के बारे में, इनके प्रयोग के बारे में हम बहुत अच्छे से समझेंगे, क्योंकि थॉर्नडाइक का प्रयोग और और एडविन रे गुथरी का प्रयोग दोनों ही थोड़े बहुत एक दूसरे से मिलते हैं।
थॉर्नडाइक के प्रयोग में हमने देखा था कि बिल्ली जो है उसको पजल बॉक्स में बंद कर दिया गया, उसके बाद वह बार-बार प्रयास किया उसने, गलतियां की उसने और प्रयास और त्रुटि से ही वह कार्य करना सीख गई। लेकिन एडविन रे गुथरी जो है वो ये कहते हैं कि बिल्ली जो है वो प्रयास तो करती है लेकिन बार-बार गलती नहीं करती है। वह एक बार में ही यदि उसका कार्य हो जाता है, उसे भोजन की प्राप्ति हो जाती है, तो उस कार्य को बार-बार दोहराती है उसी तरीके से जैसा उसने पिछली बार किया था जब उसे अपने उद्दीपन की प्राप्ति हुई थी। देखिए ये एक पजल बॉक्स है, इसमें उन्होंने बिल्ली को रखा एडविन रे गुथरी ने। इस तरीके का एक गोल जो होल है वो बनाया, गोल होल जैसे गोल हॉल बनाया और ये बिल्ली जो है वो इस लीवर पर पंजा मार के और इस होल से बाहर आ, आती और अपना भोजन प्राप्त करती। उसने कोई भी त्रुटि नहीं की। जैसा उसने एक बार किया अपने दाएं पैर से, मान लीजिए उसने अपने दाएं पैर से लीवर को प्रेस किया, गेट खोला और उसने अपने भोजन की प्राप्ति की। लेकिन जब नेक्स्ट बार उसको बंद किया गया तो उसने उसी पंजे का प्रयोग किया जैसा उसने पहली बार किया था, क्योंकि वहां उसे सफलता मिल गई थी। तो इसी तरीके से बार-बार वो उसी पैर को मारती जिससे उसको भोजन की प्राप्ति होती। लेकिन हमने थॉर्नडाइक में देखा था कि बिल्ली जो है वो चारों तरफ पैर मार रही थी और वह कई बार गलती से उसका गेट खुलता और वो भोजन प्राप्त करती। यहाँ बिल्ली ऐसा नहीं करती है। बिल्ली ने पहली बार में ही सीख लिया कि कौन से पैर से लीवर पर प्रेस करके और गेट खुलेगा और उसे अपने उद्दीपन की प्राप्ति हो जाएगी। तो इस तरीके से एडविन रे गुथरी और जेपी हॉर्टन दोनों ने मिलकर 800 बार बिल्ली पर यही प्रयोग किया, तो उन्हें यही समझ में आया कि यदि उद्दीपन बिल्कुल सामने हो और अनुक्रिया साथ में हो रही हो, दोनों यदि साथ में हो रहे हो तो एक बार में ही कार्य होकर और वह सीख जाते हैं और सीखने के बाद उस कार्य को यदि दोहराया जाए तो गलती नहीं होती है। उद्दीपक अनुक्रिया एक साथ होने से सीख जाता है। बिल्ली ने 800 बार अपने दाएं पंजे से लीवर पर दबाव डाला और गेट खुलते ही भोजन प्राप्त कर लिया। अर्थात एक जैसा प्रयास और हर बार एक ही तरीका को अपनाने से बिल्ली सीख गई। अब हम देखेंगे सिद्धांत के निष्कर्ष की, इस सिद्धांत का क्या निष्कर्ष निकलता है। फर्स्ट है, भूलने या विस्मरण के कारण के रूप में हस्तक्षेप तथा पृष्ठ उन्मुख अवरोध प्रक्रिया कार्य करती है। अब इसका अर्थ है कि सीखने के अंदर बाधा पैदा होती है, सीखने के अंदर जो अवरोध पैदा होता है तो उससे क्या होता है, व्यक्ति भूल जाता है, विस्मरण हो जाता है। नेक्स्ट है थ्रेशोल्ड तकनीक। इस तकनीक के द्वारा गुथरी कहते हैं कि बच्चों की जो गलत आदतें होती हैं उनको छुड़वाया जा सकता है। मान लीजिए एक बालक जो है वह डेली स्कूल बैग नहीं ले जाता है, किसी बड़े को वह बैग जो है वो थमा देता है, तो यह उसकी गलत आदत हो गई। उस आदत को छुड़वाने के लिए गुथरी कहते हैं कि यदि उसको उसकी प्यारी जो चीज होती है, उसकी जो यदि उसको कोई खाने की चीज पसंद है, उसके बैग में उस चीज को रखा जाए तो वह डेली उसको ले जाएगा। जैसे ही वह उस बैग को ले जाता है तो नेक्स्ट डे उससे थोड़ा सा वजन बढ़ाकर उस बैग को उसके साथ ले जाना देना चाहिए, ताकि वह उस चीज को महसूस कर सके कि हाँ आज मेरे बैग में कुछ नया है। इस तरीके से तब तक उसके बैग में कुछ ना कुछ डालते रहना चाहिए जितना वजन जो है वह उसके किताबों के जितना ना हो जाए। एक दिन किताबों के जितना उसका बैग हो जाएगा उसकी मनपसंद चीजों का, तो वह उस भार को भी सहन करने को तैयार हो जाएगा जो कि वास्तव में उसको ले जाना था अपने किताबों के रूप में। तो इस तरीके से इस तकनीक से जो बच्चा होता है उसकी बुरी आदत को छुड़वाया जा सकता है। नेक्स्ट है थकान तकनीक। इस तकनीक के द्वारा गुथरी कहते हैं कि यदि बच्चे को थका दिया जाए तो उसकी गलत आदत छुड़वाई जा सकती है। मान लीजिए कोई बालक जो है उसकी आदत यह है कि वह हर दिन नए पेजों को फाड़ता है, नई बुक्स में से या नोटबुक में से पेजों को फाड़ता है। तो गुथरी कहते हैं कि एक दिन उसको इतने सारे पेज दे देने चाहिए कि अब उसको कहना चाहिए कि अब इसको फाड़ो, और तब तक उसको फाड़ने को कहना चाहिए तब कि वह थक ना जाए। तो जब भी वह उसके सामने पेज आएंगे तो अगली बार वह बहुत सोचेगा उसको फाड़ने से पहले। तो इस तरीके से उसकी गलत आदतें छुड़वाई जा सकती हैं। नेक्स्ट है परस्पर विरोधी तकनीक। अब ये कौन सी तकनीक होती है कि इसमें दो जो भी प्रॉब्लम होती है, जो परिस्थितियां होती हैं, वो एक दूसरे के विपरीत होती हैं। एक ही समय पर विपरीत स्थिति होने पर सही परिस्थिति में चले जाने पर कुछ समय बाद विपरीत परिस्थिति में आ जाना। मान लीजिए एक बच्चा जो है वह किसी जानवर से डरता है और उसके सामने जो है यदि अचानक से उसकी माँ आ जाती है तो वो वापस भागकर अपनी माँ की गोद में छिप जाता है। तो उस कुत्ते या उस जानवर की जो विपरीत स्थिति हुई वह उसकी माँ हुई, जहां उसे प्रेम की अनुभूति हुई। तो इस तरीके से उसका डर जो है वो कम किया जब वह उसकी माँ के पास आया। तो इस तरीके की जो विरोधी तकनीक है उसकी बात करते हैं गुथरी। उसके बाद है इस सिद्धांत का शिक्षा में उपयोग। फर्स्ट है एकल प्रयास में ही उद्दीपन और अनुक्रिया के मध्य उचित साहचर्य स्थापित हो सकता है। गुथरी कहते हैं कि यहाँ कोई गलती नहीं होती है, कोई प्रयास नहीं करना पड़ता है, बल्कि एक बार का प्रयास जो है उसी से तालमेल बैठ जाता है उद्दीपन और अनुक्रिया के बीच में। थॉर्नडाइक जिस तरीके से कहते हैं कि बार-बार कोशिश करो, गलती करो और जब सीखा जाता है, उसके बजाय गुथरी कहते हैं कि एक बार प्रयास करने पर यदि उद्दीपन की प्राप्ति हो गई है तो व्यक्ति या कोई भी उस कार्य को कर लेता है और वह उसे सीख जाता है। नेक्स्ट है, हमें विद्यार्थी को उसी रूप में अधिगम कराना चाहिए, उसी रूप में सिखाना चाहिए जिस रूप में यह अधिगम उनकी वास्तविक जिंदगी, जिंदगी में आगे काम आएगा। यानी बच्चे को वही कार्य करने को देना चाहिए जो कि उसके भविष्य में काम आएगा। नेक्स्ट है, सीखे गए व्यवहार की प्रैक्टिस और पुनरावृत्ति होनी चाहिए। यानी कोई भी व्यवहार जो होता है यदि उसकी प्रैक्टिस कराई जाती है, उसकी पुनरावृत्ति कराई जाती है, तो उस कार्य को जल्दी सीख जाते हैं। तो प्रैक्टिस, जिस तरीके से हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, हम क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस करते हैं, हम Theory पढ़ते हैं, Theory को हम बार-बार देखते हैं, तो इस तरीके से हम उस चीज़ को सीख जाते हैं। तो ये थी गुथरी का सिद्धांत, बहुत ही इंपॉर्टेंट था और आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है। सबसे पहले आपको इस चीज़ को याद रखना है कि गुथरी का जो प्रयोग था वो बिल्ली पर था, खरगोश या चूहे पर नहीं था। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.